hello friend, आज हम बनाएंगे masala Mac n cheese और ये बनाने में भी बहुत आसान है और ये मैंने घर के ही इंग्रेडिएंट से बनाकर तैयार किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मसाला मैक न चीज़ बनाना। तो मसाला मैक न चीज़ बनाने के लिए हम लेंगे एक कढ़ाई और इसमें डाल देंगे हम एक चम्मच तेल और एक चम्मच तेल के साथ ही डालेंगे हम बटर। ये भी हमने एक चम्मच के आसपास ही डाला है बटर। और ये बटर जब गर्म हो जाएगा, तेल और बटर, इसमें डाल देंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च बिल्कुल बारीक कटी हुई डालेंगे ये दो सारी चीज़ें और इनको इनको हल्का सा हम सोटे कर लेंगे। और जब ये लहसुन भुन जाएंगे हमारे, तब डाल देंगे इसमें प्याज और प्याज को भी हल्का गोल्डन होने तक भून लेंगे। तो देखो हल्का हल्का सा भुन गया है ये हमारा। ज़्यादा नहीं रोस्ट करेंगे, बस हल्का सुनहरी होने तक ही रो, रोस्ट करेंगे। और इसमें डाल देंगे हम थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी ही मिर्च डाल देंगे इसमें, मतलब वन फोर्थ चम्मच डालिए इसमें हमने, और थोड़ा सा ही धनिया पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच भर के डाल देंगे हम इसमें मैदा और इसको हम अच्छे से हम चला लेंगे। हम जब तक चलाएंगे जब तक ये प्याज और मैदा एक साथ मिक्स ना हो जाए। तो देखो एक साथ मिक्स हो जाई हो गई है ना हमारी प्याज और मैदा, ये जो मसाला था है, सारी चीज़ें एक साथ मिक्स हो गई है। और अब डाल देंगे हम इसमें टमाटर और टमाटर के साथ ही डाल देंगे हम स्वीट कॉर्न और इनको अच्छे से हम चला लेंगे। तो देखो अच्छे से हम इनको चला लेंगे। और अब डाल देंगे इसमें थोड़ा सा नमक। नमक को अपने टेस्ट के अनुसार डालें, नमक मिर्च दोनों ही अपने टेस्ट के अनुसार डालें, लेकिन इसमें हल्का तीखापन ज़्यादा अच्छा लगता है। और इनको अच्छे से हम चला लेंगे। तो देखो अच्छे से जब भुन जाएंगी तो इसमें डाल देंगे हम दूध। ये मैंने एक गिलास दूध लिया है, तो इसको मैं थोड़ा थोड़ा करके ही डालूंगी ताकि दूध फट ना जाए। और दूध डालते वक्त हम चलाना बंद नहीं करेंगे। देखो टमाटर और प्याज़ों को अच्छे से हम चलाते रहेंगे ताकि हमारा जो दूध है दूध फट ना जाए। तो देखो अच्छे से हमने चला लिया और दूध गाढ़ा हो गया, तब और डाल देंगे थोड़ा सा दूध, और जो दूध बच रहा था ना आधा गिलास और वो भी डाल देंगे। इसमें मैंने टोटल एक गिलास दूध डाला है, क्योंकि हमारे जो ये pasta है है ना, ये भी हमारे एक एक गिलास के आसपास ही हैं, तो इसलिए हमने एक गिलास दूध ही डाला है इसमें। अब इनको हम गाढ़ा होने तक चला लेंगे दूध को। और देखो हमारा दूध भी नहीं फटाना ये, क्योंकि हम चलाते रहे हैं इसको प्याज और टमाटरों को, इसलिए। और अब इसमें डाल देते हैं हम pasta. ये भी एक गिलास pasta है। चाहो तो इसकी जगह पर आप मैक्रोनी का भी यूज़ कर सकते हैं, जो दूसरी आती है ना मैक्रोनी, जो सी आकार की सी आती है, उनका भी यूज़ कर सकते हो। और अब इनको हम अच्छे से चला देंगे। और अब इसमें जो हमारा एक गिलास मैक्रोनी थी ना, एक गिलास ही हम पानी डाल देंगे। ये जो कटोरी का यूज़ कर रही हूँ, लेकिन ये गिलास के बराबर ही है हमारी कटोरी। जो ये बाउल है ये भी हमारे गिलास के बराबर ही है। और अब इसको हम थोड़ा गाढ़े होने तक इसमें इसको पकाते रहेंगे।
अच्छा, दूध, पानी और pasta, इन तीनों की क्वांटिटी बिल्कुल सेम रखेंगे, बिल्कुल एक साथ रखेंगे। और अब इनको हम 10 मिनट के आसपास इनको अच्छे से चला लेंगे। तो देखो 10 मिनट में, और चलाते ही रहेंगे क्योंकि ये जो हमारा pasta है वो नीचे उसमें चिपक चिपक जाता है और हमने pasta बॉईल नहीं करा है, कच्चा ही डाला है इसमें। तो देखिए हमारा pasta गाढ़ा हो चुका है और अब इसमें डाल देंगे थोड़े से जो हमने ये शिमला मिर्च काट के रख रखी थी, सिर्फ एक ही शिमला मिर्च काटी थी और बारीक बारीक चॉप की थी, हाँ, तो ये डाल देते हैं हम। ये ऊपर से ही डालेंगे क्योंकि जो हम बाद में बनने के बाद डालेंगे तो इसमें थोड़ा क्रंच बना रह जाएगा शिमला मिर्च में, इसलिए बाद में डालिए। और अब एक चम्मच के आसपास डाल देते हैं हम कसूरी मेथी और अब थोड़ा सा धनिया और डाल देते हैं, ये कटा हुआ हरा धनिया है। अब इसमें डाल देते हैं चीज़ की स्लाइसेस, जो चीज़ आती है ना स्लाइसेस, वो डाल देते हैं। इसमें आप कोई सी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो। और इनको अच्छे से अब मिक्स कर देंगे। देखो काफ़ी अच्छे से मिक्स कर देंगे इनको। और अब पाँच मिनट और इसको मिक्स करते हुए हम चला लेते हैं। तो देखो काफ़ी अच्छे से हमारा ये बन चुका है ये pasta. और ये जो हमने शिमला मिर्च ये सब चीज़ डाली है, कसूरी मेथी डाली है, ये जब हमारा बन जाएगा तभी डालें, उससे पहले नहीं डालेंगे। और देखो कितने झटपट हमारा बन गया है ना। तो चलिए इनको सर्व कर लेते हैं। और देखो लग रहा है ना कितना टेस्टी और कितना झटपट बनकर तैयार हो गया है। तो I hope कि आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।